Hello student, welcome to my YouTube channel R N education foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे समाकलन, जिसमें आप पढ़े आंशिक भिन्न के द्वारा समाकलन करना। तो आप जितने रूल थे वो रूल अच्छे से पांचों रूल आप समझ चुके हो। उस पर क्वेश्चन भी हम लगभग बता भी चुके हैं। एक दो क्वेश्चन है जो उसी पर है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है और टिपिकल क्वेश्चन है जो आपके पेपर में देखने को मिलते हैं। आइए उस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करते हैं वो आपको तरीका अगर छोड़ दिया जाए तो आप सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो आइए उस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं और अच्छे से समझते हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन नंबर सत्रह दिया गया। सत्रह नंबर क्वेश्चन सबसे आसान है, लेकिन हम बता देते हैं आपको रूल फाइव यानी रूल फर्स्ट पे अप्लाई होगा। तो देखो लिखा हुआ है सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है कि लिखा हुआ है कि integration ये cos x divided by one minus sine x और ये हो जाएगा ब्रैकेट में टू माइनस साइन एक्स। अब यहाँ पे अभी तक तो हमें x मिलता था, अब तो साइन एक्स मिल गया, तो सबसे बड़ी बीमारी। अब इस बीमारी को कैसे दूर करें कि क्वेश्चन आपको मिला तो इनको कैसे सॉल्व किया जाए। तो देखो कोई ऐसी समस्या नहीं, साइन एक्स को हम जानते हैं कि साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता, तो मान लो फिर माना साइन एक्स बराबर कितना टी, तो साइन एक्स टी माना, इसका डिफरेंशिएशन अगर करोगे तो ये क्या होगा कॉस एक्स, और लिख सकते हैं d t by d x. अगर इधर गुणा करा दो तो ये कॉस एक्स और डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा डी टी हो गया। तो देखो अंश में साफ साफ यही तो दिख रहा है आपको। तो जब ये दिख रहा है तो हम लिख सकते हैं d t by one minus t हो जाएगा और ये होगा टू माइनस टी हो गया। अब आपको समझ में आ चुका कि इसको कैसे integration किया जाए। तो integration बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब रूल फर्स्ट पे अप्लाई होगा तो आप मान लीजिए कि माना कि one by one minus t होगा और ये हो जाएगा टू माइनस टी होगा बराबर। जब इसको तोड़ोगे तो एक घातीय गुणनखंड है, इसलिए a by one minus t होगा और प्लस दूसरा भी टू माइनस टी हो जाएगा। इसको इक्वेशन हमने क्या मान लिया, फर्स्ट मान लिया। अब ये क्या करो कि इसको वन माइनस टी और ये हो जाएगा टू माइनस टी से दोनों पक्षों में गुणा, से दोनों पक्षों में गुणा, दोनों पक्षों में गुणा। जब आप गुणा कराएंगे दोनों पक्षों में तो ये कितना दिखेगा, ये उस तरफ जाके गुणा होगा तो ये वन बच जाएगा यानी इस तरफ वन बचेगा और इस तरफ a one minus T cut के कितना बचेगा, टू माइनस टी बचेगा, और यहाँ पे b two minus T cut के वन माइनस टी बचेगा। इक्वेशन कितना, सेकंड। फिर मान लीजिए कि माना वन माइनस टी बराबर कितना, जीरो, और टी की वैल्यू निकालोगे टी बराबर कितना, वन हो जाएगा, कितना प्लस वन होगा, वन होगा। और समीकरण किसमें रख दो, एक में, दो में, दो में रखने पर, तो हम दो में रखते हैं तो कितना होगा, ये समीकरण दो है, ये वाला कहाँ गया, ये है, दो है ये इसमें, तो ये वन होगा, ये रखे ए तो ये वन टू माइनस वन हो जाएगा और प्लस बी और गुणे कितना, जीरो, क्योंकि इसके फैक्टर बराबर जीरो, दो में से एक घटाएँगे तो ए गुणे वन होगा और प्लस जीरो, तो ए बराबर कितना निकल गया, वन आ गया। जब वन आया तो अभी हमें बी की तो वैल्यू निकालना है, तो पुनः मान लीजिए कि माना टू माइनस टी बराबर जीरो, तो टी बराबर टी को उधर ले जाओगे तो टू हो जाएगा। और समीकरण क्या करिए, दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, जब दो में रखते हैं तो ये कितना होगा, इसमें वन हो जाएगा, ये फैक्टर दिखा तो ए गुणे कितना, जीरो, क्योंकि हमने इसके पूरे के बराबर जीरो माना है, और प्लस बी हो जाएगा वन माइनस टू इतना हो जाएगा वन, तो ये जीरो हो गया, और प्लस बी गुणे कितना, माइनस वन, तो बी बराबर देखो कितना आ जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ए और बी की वैल्यू निकल आई। अब ए और बी की वैल्यू क्या कर दीजिए, समीकरण एक में रख दीजिए। ए व बी का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक में रखेंगे तो समीकरण एक क्या था आप जानते हो, क्या था दिखा देते ना याद हो तो, यही था, इसी में रख दो। तो रखेंगे तो कितना हो जाएगा, one by one minus T होगा और टू माइनस टी हो जाएगा। ए की वैल्यू कितना आया था वन, तो one by one minus T होगा, और बी की वैल्यू कितना आया माइनस वन, तो two my one minus two minus T हो जाएगा। अब आप क्या करिए, इनको आप अगर समाकलन कर दो तो क्या हो जाएगा, समाकलन करने पर, समाकलन करने पर जब इसका हम समाकलन करते हैं तो देखो कितना integration ये dt होगा और ये हो जाएगा वन माइनस टी और ये हो जाएगा टू माइनस टी। इस तरफ का भी समाकलन करोगे तो ये हो जाएगा वन माइनस टी होगा और dt हो जाएगा और माइनस आगे आ जाएगा one by two minus T हो जाएगा, ये dt हो जाएगा। चलिए अब इसका क्या करिए, integration करिए। एक चीज ध्यान देना, टी निगेटिव में, इसीलिए हमेशा जब इसका integration आएगा, क्योंकि वन माइनस टी को बी मानोगे तो बी मानने पर इसका integration माइनस आगे आ जाएगा, तो ये माइनस लॉग हो जाएगा कि वन माइनस टी हो जाएगा इसमें, और माइनस ये जब करेंगे तो माइनस लॉग और ये कितना होगा टू माइनस टी होगा और प्लस कितना सी हो जाएगा। तो माइनस लॉग और लिख सकते हैं वन माइनस ये t होगा और माइनस माइनस प्लस, तो लॉग लिख सकते हो कि टू माइनस कितना, ये t हो जाएगा और प्लस c। अब आप देखो इसको प्लस में और ये माइनस में, तो आगे पीछे लिख सकते हैं ना इसको, तो ऐसे लिख दीजिए लॉग हो जाएगा कि टू माइनस टी और ये माइनस लॉग और कितना वन माइनस टी हो जाएगा। अगर हम क्या कर दें इसमें लॉग को बाहर ले लें तो दोनों वैल्यू बटे में होगा, लॉग टू माइनस टी होगा और वन माइनस कितना हो जाएगा टी और प्लस कितना सी होगा। अब आप देखो जब इसमें अगर वैल्यू पुट किया जाए, इस तरफ क्या था फंक्शन, इस तरफ का जो फंक्शन था dt बटे वन माइनस टी हो जाएगा और टू माइनस टी हो जाएगा। अगर आप t की वैल्यू दोनों साइड पुट करो तो dt बराबर क्या था कि cos x dx और इस तरफ वन माइनस साइन एक्स था और ये हो जाएगा टू माइनस साइन एक्स, ये था, ये हो गया, क्योंकि इसमें जब वैल्यू पुट करेंगे तो लॉग होगा टू माइनस साइन एक्स होगा और डिवाइडेड बाई वन माइनस कितना, ये साइन एक्स और प्लस कितना सी, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो हमें ऐसे ही करना था, तो देखो आपने समझ लिया। अगर साइन कॉस टेन मिलता है तो उसको हम टी मान के फिर आंशिक भिन्न में हम क्या करते हैं उसका integration कर देते हैं, तो आसानी से आ जाता है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ तक आप ले चुके होंगे, ये भी ले लो, ये भी आप ले लिए होंगे। एक सेकंड, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर 18 है, ये भी क्वेश्चन क्या है, अच्छा ही है, लेकिन इनको कैसे किया जाए वो आपके लिए क्या है, चुनौती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 को सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करें कि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए और अच्छे से आप कर भी सको और कम समय में, दोनों चीज ध्यान देना है। लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन और x square plus two divided by x square plus three और फिर divided by x square plus four, ये इतना लिखा हुआ है। तो अब हम इनको कैसे करें कि इसका integration हो जाए, तो एक इसका शॉर्ट मेथड होता है, हर जगह देखो x square x square x square लिखा हुआ है, तो इनको शॉर्ट में मानने के लिए हम क्या करते हैं कि माना एक्स स्क्वायर बराबर टी, बट इसका डिफ्रेंसिएशन नहीं करेंगे क्योंकि कहीं एक्स नहीं है तो ये नहीं खत्म होगा। तो आप लिख सकते हो कितना इसको टी प्लस वन हो जाएगा और ये कितना t plus two divided by t plus three हो जाएगा और ये टी प्लस कितना फोर हो गया। आप अगर इससे गुणा कराओ तो ये कहोगे टी स्क्वायर और प्लस टी और प्लस टू टी और प्लस टू अंश में हो जाएगा और नीचे गुणा कराएँगे तो टी स्क्वायर और प्लस थ्री टी और प्लस फोर टी और प्लस कितना चार तीन बारह। अगर आपने पूरा जोड़ दिया तो देखो टी स्क्वायर थ्री टी और प्लस टू हो जाएगा और डिनोमिनेटर में कितना T square plus seven T और प्लस कितना बारह। अब आपने देखा कि अंश की घात हर की घात से क्या है बराबर है। जब बराबर है तो आपको हमने बताया था रूल फाइव कि रूल फाइव से इसको भाग करो। जब भाग करते हैं तो आपको भाग करना पड़ेगा तो टी स्क्वायर और प्लस सेवन टी और प्लस कितना ट्वेल्व और अंश कितना है T square plus three T और प्लस कितना टू, वन टाइम जाएगा, टी से गुणा कराओगे टी स्क्वायर, इसको इससे गुणा कराएँगे तो सेवन टू सेवन टी हो जाएगा और बारह एक के बारह। आप जानते हो घटाने पर कटता है, ये माइनस ये माइनस ये कट गया, सात में से तीन घटाएँगे फोर टी, ये निगेटिव हो जाएगा और इसमें से घटाओगे बारह में से दो घटाओगे तो माइनस दस आ गया। तो आप जानते हो अंश बटा हर है तो हम इसके आगे क्या लिख सकते हैं, अगर लिखना चाहें तो हम ये वाला जो हमारा इसमें था ये क्वेश्चंस में तभी हम लिख सकते हैं कितना भागफल, तो भागफल एक आया और शेषफल कितना है माइनस फोर टी और माइनस टेन और शेषफल कितना था टी स्क्वायर और प्लस सेवन टी और प्लस कितना ट्वेल्व, यही तो था। और जो इसका था इस तरफ ऐसे लिख दो टी प्लस वन हो जाएगा और ये होगा T plus two divided by T plus three हो जाएगा और ये कितना होगा टी प्लस फोर हो जाएगा। ये इतना आ चुका। अब हम क्या करें, इसका भी हमें करना है integration, लेकिन अभी भी नहीं होगा कि अभी होगा। तो आप अगर माइनस कॉमन ले लो तो ये वन होगा और माइनस कॉमन ले लेंगे तो माइनस बाहर हो जाएगा, तो ये फोर टी और प्लस टेन और बटे कितना, इसको फैक्टर के रूप में लिखो तो टी प्लस थ्री, अभी हमने जो गुणा कराया था वही तो देगा हर में, तो ये इतना दे दिया। इसको क्या मान लो इक्वेशन फर्स्ट मान लो। अब इसको अलग तोड़ के फिर इसमें वैल्यू रखो, फिर integration करो। तो हम मान लेते हैं कि माना माना four T plus ten divided by T plus three हो जाएगा और ये होगा टी प्लस फोर हो जाएगा। तो लिख सकते हैं अगर इनको एक घातीय गुणनखंड है तो A by T plus three, यही हमने किया ताकि आसान, और बी बाई कितना होगा टी प्लस फोर, ये हो गया। इनको इक्वेशन क्या मान लीजिए सेकंड। अब ये जो हर में है दोनों पक्षों में गुणा करा दो तो ये हो जाएगा टी प्लस थ्री और टी प्लस फोर से दोनों पक्षों में गुणा, दोनों पक्षों में गुणा। अगर हम दोनों पक्षों में इसको क्या करते हैं, गुणा कराते हैं, तो इसको राइट साइड गुणा कराएँगे तो ये होगा कितना, फोर टी प्लस टेन, ए हो जाएगा टी प्लस थ्री कट गया तो टी प्लस फोर बचा, और यहाँ पे बी टी प्लस थ्री कट गया तो टी प्लस कितना बचा, थ्री, इक्वेशन कितना, ये थर्ड हो जाएगा। अब आप क्या करो, इन्हीं पे मान लो कि माना टी प्लस थ्री बराबर जीरो और टी की वैल्यू निकालो तो कितना होगा, टी माइनस थ्री, यानी टी की वैल्यू माइनस समीकरण दो से, दो से नहीं तीन से, समीकरण तीन में वैल्यू पुट कर दो तो फोर गुणे कितना माइनस थ्री और प्लस टेन होगा, और बराबर ये कितना ए, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे माइनस थ्री प्लस फोर, और ये कितना, ये फैक्टर दिख रहा है इसलिए जीरो लिख दो। अब आप इसको सॉल्व करो तो चार ते कितना माइनस बारह और प्लस टेन हो जाएगा, इसको गुणा कराएँगे तो ए वन हो जाएगा। तो देखो बारह में से माइनस दो तो ए बराबर कितना निकल गया, माइनस दो आ गया। अब ए का मान क्या करिए, अभी नहीं, फिर बी का मान है तो दूसरा फैक्टर ले लो कि माना टी प्लस फोर बराबर जीरो और उधर ले जाएँगे टी बराबर माइनस फोर और समीकरण किसमें, तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, तो तीन कहाँ पे है, ये है, तो फोर और इंटू माइनस फोर और प्लस टेन हो जाएगा, और ये फैक्टर जहां मिले तो जीरो, ये जीरो हो जाएगा और प्लस बी होगा, माइनस फोर प्लस कितना थ्री हो जाएगा, चार चौक सोलह और प्लस टेन होगा और चार में से घटाएंगे तो माइनस बी हो जाएगा, और इसको देखो सोलह में से दस घटाओगे तो माइनस छः कितना आ गया, माइनस छः बराबर minus B, B B plus हो गया तो बी बराबर कितना आ गया, सिक्स आ गया। ये दोनों वैल्यू निकल आई। अब इस दोनों वैल्यू को समीकरण दो में रखो, ए व बी का मान समीकरण दो में रखने पर, आपको दो याद नहीं होगा, हम दिखा देते हैं। समीकरण दो क्या था, ये था, इसी में रखो ए का मान माइनस टू, बी का मान कितना सिक्स, तो रखते हैं कितना था फोर टी बाई टेन, अब बटे टी प्लस थ्री और ये हो जाएगा T plus four, A by तो ए का मान कितना था माइनस दो बटे टी प्लस थ्री और बी का मान कितना था, बी का मान कितना था टी प्लस थ्री है, और प्लस बी का मान सिक्स आया तो सिक्स बटे ये हो जाएगा टी प्लस फोर, ये होगा। ये जो मान है उसको समीकरण, यानी यह मान समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक देख लो, नहीं आपको मालूम होगा कहाँ ये है। समीकरण एक है तो t minus one ऐसे हम रखते हुए चले जाते हैं, लिखेंगे भी आपको दिख जाएगा। क्या था, t plus one और बटे t plus two और ये हो जाएगा t plus three और फिर t plus ये हो जाएगा कितना, फोर हो जाएगा। अब बराबर कितना था, पहले वन था, फिर माइनस ब्रैकेट में ये वैल्यू थी तो माइनस टू बटे कितना हो जाएगा t plus three और प्लस सिक्स बटे t plus कितना फोर हो जाएगा। ये इतना आ चुका, लेकिन अभी भी इसका integration कर दोगे तो आंसर गलत हो जाएगा, इसलिए अभी integration नहीं कर सकते। कब करेंगे, जब t का मान रखेंगे, यानी t बराबर कितना एक्स स्क्वायर रखने पर। अब आप रखिए एक्स स्क्वायर, जब एक्स स्क्वायर रखेंगे तो आपको बहुत आसानी से बन जाएगा। तो एक्स स्क्वायर प्लस वन होगा और फिर एक्स स्क्वायर प्लस टू होगा divided by x square plus three हो जाएगा और एक्स स्क्वायर प्लस फोर होगा और बराबर वन माइनस, चाहे माइनस से गुणा कराओ तो minus minus plus two by कितना एक्स स्क्वायर प्लस थ्री हो जाएगा, फिर ये माइनस प्लस गुणा माइनस हो जाएगा और सिक्स बाई कितना एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ये इतना। अब आप समाकलन करो क्योंकि पूरा फॉर्मेट एक्स के पदों में हो गया, तो आप समाकलन कर देंगे। तो समाकलन करने पर, समाकलन करने पर जब समाकलन करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और x square plus two divided by x cube plus three हो, ओ एक्स क्यूब नहीं है, x square, x square plus three है और दूसरे ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर प्लस कितना फोर है और ये डी एक्स हो जाएगा। इसका integration करोगे तो वन डी एक्स होगा। अब टू कांस्टेंट है तो इनको ऐसे भी तो लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस कितना root three of whole square और डी एक्स हो जाएगा, सिक्स कांस्टेंट है तो इनको क्या लिख सकते हैं वन बाई एक्स स्क्वायर और प्लस टू का स्क्वायर और डी एक्स हो जाएगा। तो अब इसका integration कर दो, जहां integration किया तो आंसर आ जाएगा। इसका कितना एक्स होगा और ये टू होगा तो वन बाई ए होता है, ए की वैल्यू कितना one by root three, tan inverse x by कितना अंडर रूट थ्री हो जाएगा, minus six one by two होगा और टेन इनवर्स कितना लिख सकते हैं एक्स बाई टू और प्लस कितना सी, तो दो तिहाई छः। तो हम ऐसे लिख सकते हैं एक्स और ये हो जाएगा टू बाई रूट थ्री और फिर लिख सकते हो कि tan inverse x by अंडर रूट थ्री हो जाएगा और माइनस थ्री, फिर लिख सकते हैं कि tan inverse x by two होगा और प्लस कितना सी, ये इसका integration हो जाएगा। तो बस देखो क्वेश्चन बड़ा है, लेकिन अगर आपने नहीं ध्यान दिया तो सॉल्व करने आपके लिए बस की बात नहीं है, इसलिए आपको क्वेश्चन को ध्यान देना पड़ेगा। एक सेकंड थोड़ा सा जूम कर दें ताकि आपको सही दिखाई दे। क्वेश्चन नंबर 18 था, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, इसका भी आप ले लिए होंगे, ये भी आप ले लिए होंगे, हम्म। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि हम कैसे किसी का integration करते हैं, किस टाइप का क्वेश्चन है, वो आपको ध्यान देना पड़ेगा। integration में हमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पढ़ने हैं कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ने हैं, बस हमें मेथड पढ़ना है। मेथड इसमें थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चन है, मेथड अलग-अलग है, तो अगर उसको नहीं जान रहे हो तो आपके बस की बात integration की नहीं है। तो बस हम आपके साथ जुड़े हुए हैं, आपको जैसे समझा रहे हैं वैसे करते जाइए, चाहे जैसा क्वेश्चन होगा सॉल्व हो जाएगा। ये तो सबसे आसान है, हम एक दिखा देते हैं कि कैसे करोगे, आगे आप कर लेना। कितना था, 19 नंबर है, 19 नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, टू एक्स बटे एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा और एक्स स्क्वायर प्लस थ्री। अगर आप ध्यान से देखो, मान लो कि माना एक्स स्क्वायर बराबर टी, इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स और d t by d x, तो इधर गुणा कराओ डी एक्स बराबर कितना डी टी, तो देखो वैल्यू रखो तो आप ये हो जाएगा डी टी और ये कितना होगा टी प्लस वन, और इसको लिख सकते हो टी प्लस कितना थ्री लिख सकते हो ना। एक्स स्क्वायर को टी माना तुरंत हमारा बन गया, और यहाँ पे ये डी एक्स बराबर डी टी हो गया। अब आप देखो कितना आसान है आंशिक भिन्न पे तोड़ना, तो हम ऐसे मान सकते हैं टी प्लस वन हो जाएगा और ये होगा टी प्लस थ्री, तो आप लिख सकते हो a by t plus one होगा और प्लस बी बाई कितना हो जाएगा टी प्लस थ्री हो जाएगा। बस अब ए बी सी की वैल्यू निकालना सीख चुके हैं, जैसे वैल्यू निकाल के पुट कर देना, integration कर दोगे आ जाएगा। तो कितना आसान क्वेश्चन था, आपने स्क्रीनशॉट ले भी लिया होगा। आइए क्वेश्चन अगला देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। 19 नंबर बता ही दिए, 20 नंबर पहले बता चुके थे, 21 नंबर क्वेश्चन को देख सकते हैं। 21 नंबर भी आपको बताए थे, शायद नहीं बताए थे, शायद बताए थे 21 नंबर क्वेश्चन, तो ये भी आप सॉल्व कर लिए होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर कितना, 22, कि 22 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको कैसे सॉल्व किया जाए। यानी ये कैसा है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने का तरीका सीखना होगा। तो आपको देखो हम सॉल्व नहीं करा रहे, आप सॉल्व कर लोगे क्योंकि लिखा हुआ है x minus one x minus two, तो इनको कैसे सॉल्व किया जाए वो आप जानते ही हो, बहुत आसानी से जानते हो कि इनको कैसे हम सॉल्व करें।
क्योंकि पीछे आपको रूल फर्स्ट बताए थे इसलिए इसको भी सॉल्व कर लोगे। एक ये वाला क्वेश्चन है, इनको कैसे सॉल्व किया जाए, ये क्वेश्चन आपके पास लिखा हुआ है तो इनको कैसे सॉल्व करें, ये भी तरीका आपको बताया था, लेकिन हम अब बता देते हैं 23 नंबर कैसे क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मतलब ये मत सोच लेना कि बहुत छोटा होगा, देख जैसे कहावत है ना, देखने में छोटा लागे पर घाव करे गंभीर, सेम वही क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन तो छोटे दिख रहे हैं, ऑब्जेक्टिव है, तो ऑब्जेक्टिव का मतलब आप सोचते होंगे बहुत छोटा क्वेश्चन है, नहीं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बड़े भी हो सकते हैं, उनको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो इनको कैसे सॉल्व किया जाए, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ नहीं है। अगर हम क्या करें, एक आसान तरीका, x से गुणा भाग करा दे तो हमारे लिए आसान हो जाएगा। देखो आसान तरीका अप्लाई करते हैं, x से गुणा भाग करा दो, तो x से गुणा करो x dx और ये कितना हो जाए x स्क्वायर और x स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा। अब आप मान लो कि माना x स्क्वायर बराबर t, तो इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स और ये हो जाएगा d t by d x, तो टू एक्स और डी एक्स बराबर कितना डी टी आ गया ना। जब ये लिख सकते हैं कि डी टी बटे टी हो जाएगा और ये हो जाएगा टी प्लस वन हो जाएगा। अब हमें इसका क्या करना था, integration तो करना है, तो अगर हम इसमें उसके ऊपर वन होता ही है तो ये टी प्लस वन कर दें और माइनस टी घटा दें। अभी पीछे हमने बताया था ये डी टी है, तो डी टी को तो हम यहाँ के बदले ये वन लिख दें और डी टी यहाँ लिख सकते हैं ना, तो टी जोड़ दिया और टी घटा दिया, तो ये टी हो जाएगा और टी माइनस वन और ये डी टी हो जाएगा। इनको अगर आप सेपरेट कर दो तो आप क्या लिख सकते हो, टी प्लस वन हो जाएगा और बटे टी और टी माइनस वन हो जाएगा और माइनस टी बटे ये टी और टी माइनस वन हो जाएगा, ये डी टी। देखो ये इससे कट गया और ये इससे कट गया, तो ये कितना बचा, integration वन बाई टी बचा और माइनस यहाँ पे प्लस है, तो ये हो जाएगा टी प्लस वन बचा। अब integration से आप गुणा करा दीजिए, जब integration से गुणा कराओगे तो कितना हो जाएगा कि वन बाई टी होगा और integration से गुणा कराएंगे डी टी हो जाएगा और minus one by T plus one और डी टी हो जाएगा। इसका integration करेंगे तो क्या होगा, कहोगे लॉग टी होगा, और इसका integration करेंगे तो लॉग कितना हो जाएगा, इस पे करा जाए तो कितना होगा कि मॉडुलस में ये प्लस सी होगा, मॉडुलस में इतना। एक चीज छूट रहा था वो भी आपको बता दें, एक यहाँ पे टू, क्योंकि टू नहीं है, तो जब टू नहीं है तो आप टू डी एक्स, तो दो से भी गुणा भाग करा लो, ये इस पे नहीं था तो दो यहाँ कर दिए और वन बाई टू यहाँ कर दिए, तो वन बाई टू इसके आगे लग जाएगा, तो वन बाई टू आगे लगा दीजिए, क्योंकि ये वैल्यू छूट रही थी इसीलिए आंसर भी नहीं मैच कर रहा था कि वन बाई टू वन बाई टू और ये कितना होगा? वन बाई टू। अब आप देखो, अगर हम वन बाई टू से गुणा करा दें तो वन बाई टू और लॉग हो जाएगा और मॉडुलस टी हो जाएगा और माइनस इससे भी गुणा होगा वन बाई टू और लॉग में और ये हो जाएगा टी प्लस वन और प्लस कितना सी। टी की वैल्यू कितना था? एक्स स्क्वायर, तो वैल्यू रखो one by two log modulus में एक्स स्क्वायर और माइनस वन बाई टू और लॉग हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और प्लस कितना सी होगा। अब आप देखो एक्स स्क्वायर एम की पावर एन से आगे आ सकता है, यानी दो आगे आ जाएगा तो one by two into two log x होगा और माइनस वन बाई टू और लॉग लिख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस वन और प्लस कितना सी, दो से दो कट गया तो लिख सकते हो लॉग मॉडुलस में एक्स हो जाएगा और minus one by two log हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और प्लस कितना सी, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन को देख लेना, अभी मैच करा लेना। कौन से ऑप्शन मैच कर रहा है? लॉग मॉडुलस में पहला ऑप्शन यही पे मैच कर रहा है और सब में नहीं है, तो फर्स्ट ऑप्शन आपका क्या है इसका, ये करेक्ट है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, इतने का स्क्रीनशॉट आप ले लिए, ठीक। बस अब आपको ये खत्म हो गया, इसके आगे नहीं है क्वेश्चंस। तो हमें जो पढ़ना था इतना हमने आंशिक भिन्न खत्म हो गया। जो क्वेश्चन अभी भी छोड़े हैं उसके लिए भी आपको मौका है, अगर नहीं आता क्वेश्चन तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर मैसेज करिए, सर मैं ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए तो आपको किसी भी वीडियो में हम आपको बता देंगे, सर हाँ ये वीडियो में क्वेश्चन आपको अगले भी नेक्स्ट वीडियो में किसी भी वीडियो में आपको दिखा देंगे, वो क्वेश्चन का सॉल्व हुआ, कमेंट्स बॉक्स में आया था मैसेज, हाँ ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए तो आपको जरूर मैसेज करिएगा, हाँ सर ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए। अगर सॉल्व कर ले तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यही चीज़ इसमें मेथड ही सीखना है। तो बस आप ऐसे सीखते रहिए और लाइफ में मस्त रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।